स्वागत है आपका Jyotish Vastu Aur Upaya के चैनल पे। बात करेंगे आज के राशिफल की। आज 20 जुलाई 2023 है और दिन है गुरुवार। तो मेष राशि मेष लग्न वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा, कैसे चलेगी नौकरी, काम, कारोबार, व्यवसाय, धन की स्थिति और क्या सावधानी रखनी है लव एंड रिलेशनशिप में, और कैसे चलेंगे आपके पारिवारिक और दाम्पत्य जीवन, कहाँ से फ़ायदा होगा, कहाँ आपको वाणी पे संयम रखना, सभी विषयों की चर्चा करेंगे। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो आपसे विनम्र अनुरोध है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए और कमेंट में जय श्री राम अवश्य ही लिखिए। सिंह राशि वालों के दिन को अगर दो भागों में बांटें तो दिन 11 बजे के बाद बहुत ही बढ़िया हो जाएगा। दिन का उत्तरार्ध आपके लिए बहुत ही शानदार रहने वाला है। शाम भी आपके बहुत बढ़िया है। सारे रुके हुए काम आज होने वाले हैं। मान सम्मान की वृद्धि भी आपके होती हुई दिख रही है। वर्क प्लेस पे भी आपका दिन बहुत बढ़िया रहेगा। उच्च अधिकारियों का सहयोग मिलेगा और आपके सभी कार्य जो आपने सोचे थे वो सब हो जाएंगे और अधीनस्थ कर्मचारी आपको सपोर्ट करेंगे और उच्च अधिकारी आपकी बातों को महत्व देंगे। कुल मिला के आपका रुतबा बढ़ने वाला है वर्क प्लेस पे, चाहे आपका वर्क प्लेस घर में हो, वर्क व्यापार स्थल हो या फिर दुकान, आपका कोई शॉप और कोई ऑफिस हो, सभी जगह आपके मान सम्मान में वृद्धि होने वाली है। और इस मान सम्मान की वृद्धि के कारण आपका हर जगह सम्मान तो होएगा ही, साथ ही साथ आपको लाभ की भी प्राप्ति हो रही है। 12 बजे के बाद का दिन देखें तो बहुत ही शानदार तरीके से अच्छा रहने वाला है। अच्छा ही क्या, बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। दूसरे लोगों के आज आप मदद करेंगे। आप ये बिल्कुल भी नहीं चाहेंगे कि आपकी कोई मदद करे। आज आप आगे बढ़ के दूसरे लोगों की मदद करेंगे। कोई भी मामला आपका उलझा हुआ था, कोई प्रॉब्लम चल रही थी तो वो मामला सुलझ जाएगा। सभी मेष राशि वाले जातकों को आज दोस्तों का सहयोग मिलेगा। एक तरह से देखें तो मेष राशि वाले जातक आज सोशल सर्किल उनका बढ़ने वाला है, समाज के बीच ये जाने वाले हैं। यूं कहें कि ये किसी धार्मिक समारोह में शामिल होने वाले हैं या अपने घर में ही कोई धार्मिक अनुष्ठान करने वाले हैं। धार्मिक समारोह में, धार्मिक अनुष्ठान में आप शामिल होंगे और वहाँ जाके आपको आत्मसंतुष्टि प्राप्त होएगी और आपको खुशी प्राप्त होएगी। कैरियर की दृष्टि से देखा जाए तो आज का दिन बढ़िया है। आप कैरियर में लाभ की स्थिति में हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कोई शुभ सूचना भी आपको आज मिल सकती है और साथ ही साथ धन प्राप्ति तो आज के दिन आपको हो ही रही है। चंद्रमा चल रहे हैं आपके फिफ्थ घर में। फिफ्थ घर होता है हमारा लव एंड रिलेशनशिप का, शिक्षा का और हमारे संतान का। तो संतान की तरफ से आपको कोई परेशानी नहीं है। संतान की ओर से भी आपको निश्चिंत रहिए। संतान की ओर से शुभ समाचार ही प्राप्त होएगा और संतान अपने कैरियर के अंदर सेटल होएगी। परिवार का साथ आपको मिल रहा है। दिन की शुरुआत आप इस टाइप से कीजिए कि पूजा पाठ से अपने दिन की शुरुआत कीजिए। आज आप सुबह उठते ही स्नान आदि से निवृत्त होकर हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे तो आपका पूरा दिन बढ़िया रहेगा, क्योंकि दस बज के इक्यावन मिनट तक थोड़ा सा दिन आपका परेशानी भरा रहेगा, पर उसके बाद वो परेशानियाँ धीरे धीरे हल होती जाएगी और आप मानसिक रूप से सभी परेशानियों से मुक्त पाए मुक्ति पाएंगे। कन्फ्यूज़न नहीं रहे, मानसिक परेशानी नहीं रहे, इससे आपको बचना है। आज दिन इतना बढ़िया है कि आप इसका अगर लाभ उठाएंगे तो आपके सभी कार्य होते हुए चले जाएंगे। घर परिवार में अगर आप कोई फैसला लेना चाह रहे थे, कोई निर्णय करना चाह रहे थे, तो उसके लिए भी आपका दिन आज ठीक है। परिवार के लोगों का साथ है, परिवार के बड़े बुजुर्गों का भी साथ है। कोई भी कार्य करें तो अपने बड़े बुजुर्गों, अपने माता पिता की सलाह और आशीर्वाद दोनों ले आपका कार्य सिद्ध होएगा। कोई पुरानी समस्या चल रही थी, कोई पुरानी रुकावटें आ रही थी जिसके कारण आपके काम अटके हुए थे, तो वो सभी रुकावटें आज दूर हो रही है और आपके प्रयासों की सराहना भी आप सभी आज सभी लोग करेंगे। सोसाइटी में, समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा और गुप्त शत्रु, जो भी शत्रु वगैरह थे, सब शांत रहेंगे। आपका आज ऑरा इस टाइप का रहेगा कि कोई शत्रु आपके करीब भी नहीं आएगा और आपके बारे में आपकी सक्सेस से लोग बाग जले, ऐसा कुछ होने वाला है कि आप इतने ज़्यादा सक्सेसफुल रहेंगे कि आपके लोग बाग जले जलने की इच्छा, मतलब जलने वाली भावना उनमें आ जाएगी। परंतु आप बिल्कुल निश्चिंत रहें। अगर आप व्यापारी हैं, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट करते समय आप राहु काल का ध्यान रखें। आज का राहु काल वन थर्टी से लेके थ्री ओ क्लॉक तक है, तो इस समय आपको बड़ा इन्वेस्टमेंट न करें, बड़ी डील फाइनल न करें, आपके लिए श्रेष्ठ रहेगा। चंद्रमा आज जो चल रहा है सिंह राशि में, इसके कारण आपको कई चीज़ों में फ़ायदा होगा। वर्क प्लेस भी फ़ायदा होगा और व्यापार में भी आपको फ़ायदा होगा। अगर आपका व्यापार मीडिया और संचार माध्यमों से जुड़ा जुड़ा हुआ है या फिर आपका बोलने का ही कोई काम है, तो समझ लीजिए आपके लिए आज का दिन बहुत ही बढ़िया है। कम मेहनत में अधिक आपको फल मिलेगा और साथ ही साथ आपको दिन प्रसन्नता के साथ भी व्यतीत होएगा। मानसिक रूप से संतुष्टि रहे, मानसिक परेशानी आपको नहीं आए, कंफ्यूजन की स्थिति नहीं रहे, इसलिए हनुमान चालीसा का पाठ आप सुबह उठते उठते ही कर लीजिए। अब बात करते हैं लव एंड रिलेशनशिप के लिए। तो लव एंड रिलेशनशिप में कोई प्रॉब्लम चल रही थी तो उसको सुलझाने के लिए आज का दिन बढ़िया, आप सुलझा सकते हैं। दिन आपका सकारात्मक है और कोई दिक्कत नहीं है। पार्टनर की बात को समझें और पार्टनर की भावनाओं को समझते हुए आगे बढ़ेंगे तो दिन आपका श्रेष्ठता के साथ व्यतीत होएगा। वैवाहिक लोगों की बात करें तो दाम्पत्य जीवन में आज आपको किसी भी तरह का वादा करने से बचना चाहिए। कोई वादा मत कीजिए। दिन आपका श्रेष्ठ है। जीवन साथी की उन्नति हो रही है। जीवन साथी के माध्यम से धन लाभ आपको प्राप्त हो रहा है। आज अगर आप यात्रा करते हैं तो एक चीज़ का ध्यान रखें, यात्रा में आपको थोड़ी बहुत परेशानी तो होएगी ही होएगी, क्योंकि अगर आप सुबह सुबह यात्रा शुरू करते हैं ग्यारह बजे तक तो वैसे भी दिक्कत है, या ग्यारह बजे तक दिन का उत्तरार्ध आपके लिए बढ़िया है। तो यात्रा करते समय आप हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे तो विघ्न बाधा भी दूर होएगी और आप सुरक्षित भी रहेंगे। वाहन को चेक करके ही यात्रा स्टार्ट करें, आपके लिए श्रेष्ठ रहेगा। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य में कोई कोई दिक्कत नहीं है। पुराने रोग से जो परेशान थे दो दिन से, छोटी मोटी जो परेशानी चल रही थी उनसे मुक्ति आज मिल रही है। तो स्वास्थ्य आपका ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है।
स्टूडेंट्स की बात करें तो स्टूडेंट्स के लिए आज सफलता भरा दिन है। स्टूडेंट को शिक्षा में सफलता मिलेगी और जो लोग शिक्षा के साथ साथ रोज़गार प्राप्ति के लिए प्रयासरत थे उनको भी आज सफलता मिलने वाली है। पार्ट टाइम जॉब की तलाश में थे या नौकरी के लिए या अपनी आय या इनकम में वृद्धि करने के लिए प्रयासरत थे तो उनके लिए आज कोई ना कोई शुभ सूचना प्राप्त होगी। दिन आपका श्रेष्ठ है, कोई दिक्कत नहीं है। अपने दिन को और ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए कौन सा कलर का चुनाव करें? लाल रंग का आप चुनाव कर सकते हैं आज के दिन और नाइन कलर आपके लिए शुभ है। लाल कलर अगर आपको नहीं मिले तो आप ऑरेंज कलर का भी चुनाव कर सकते हैं। ऑरेंज कलर भी आपके लिए आज शुभ रहेगा। अब बात करते हैं कि क्या एक एक्स्ट्रा उपाय करें जिससे आज का दिन श्रेष्ठ हो जाए। वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, आपके जीवन में शुभता बनी रहेगी। अब एक खास उपाय की चर्चा करते हैं जो आज अगर मेष राशि वाले जातक करते हैं तो उनके लिए श्रेष्ठ रहेगा। सामान्यतः ये कहा जाता है कि मेष राशि वालों के लिए सिंह का चंद्रमा बेहतर परिणाम नहीं देता, परंतु आज बेहतर परिणाम देगा क्योंकि लग्न में इनके गुरु चल रहे हैं, इसलिए गुरु की दृष्टि आपके पंचम भाव पे पड़ रही है, इसलिए आपको पंचम भाव से रिलेटेड शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। और ज़्यादा बेहतर स्थिति में आने के लिए भगवान विष्णु की या भगवान केले की आराधना आप करेंगे तो आपको श्रेष्ठ परिणाम मिलेगा। देसी गाय के जो ऊपर पीठ के ऊपर जो हम्प होता है, उभार वाला हिस्सा होता है, उस पर हाथ फेरने से भी गुरु ग्रह मजबूत होएगा और गुरु की दृष्टि जब आपके फिफ्थ भाव में पड़ेगी तो कई तरह के कार्य संपन्न होंगे। लगातार ये इस गोचर के अंदर जब तक गुरु आपके लग्न में है, करीब करीब अभी काफ़ी समय तक रहेंगे, तो आप ये उपाय गाय का हमेशा करते रहिए। बाकी और किसी विषय की जानकारी चाहिए तो आप कमेंट कीजिए। आपके जीवन में आयु, आरोग्य, ऐश्वर्य बढ़े। चैनल अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।